हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम रक्षा मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए एक लेटर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो पूर्व सैनिकों के लिए तीन वित्तीय लाभ लेके आया है। जी हाँ, पचास हज़ार रुपये से लेके डेढ़ लाख तक के ये वित्तीय लाभ हैं। किसे मिलेगा, कैसे मिलेगा, पूरी जानकारी विस्तृत से आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, ये जो लेटर है 16 अगस्त 2023 को मिनिस्ट्री ऑफ defence की तरफ से, केंद्रीय सैनिक बोर्ड की तरफ से, डायरेक्टरेट डिपार्टमेंट ऑफ सैनिक वेलफेयर्स, सेक्रेटरी राज्य सैनिक बोर्ड्स एंड यूटीज़ को जारी किया गया है। सब्जेक्ट है इसमें enhancement of financial assistance amount of vocational training grant, medical grant and serious disease grant under armed forces flag day fund. देखिए, armed forces flag day fund के तहत जितनी भी फाइनेंशियल असिस्टेंस स्कीम्स हैं, उसमें तीन स्कीम्स जो हैं उसका फाइनेंशियल असिस्टेंस का जो अमाउंट है उसमें वृद्धि की गई है, बढ़ाया गया है। तो क्या-क्या वो स्कीम है और देखिए किन-किन को मिलेगी, ये पूरी जानकारी आप यहाँ पर देखने वाले हैं। अगर हम सबसे पहले बात करें वोकेशनल ट्रेनिंग ग्रांट, जो वन टाइम मिलता है for widow of ex serviceman from rupees twenty thousand rupees to rupees fifty thousand, जो अभी तक बीस हज़ार रुपये हुआ करता था उसको बढ़ाकर पचास हज़ार रुपये कर दिया गया। किसे मिलेगा वो नेक्स्ट स्लाइड में हम दिखाएँगे आपको। सेकंड है मेडिकल ट्रीटमेंट, जो maximum per year to non pensioner ex serviceman. देखिए, उन एक्स सर्विसमैन को दिया जाता है ये जो पेंशन नहीं ले रहे हैं, यानी जिनको पेंशन नहीं मिलती है उन नॉन पेंशनर एक्स सर्विसमैन को ये अमाउंट दिया जाता है, मेडिकल ग्रांट मैक्सिमम जो है पर ईयर। ये देखिए तीस हज़ार रुपये था अभी तक, जिसको बढ़ाकर पचास हज़ार रुपये कर दिया गया है। और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी जो है वो है सीरियस डिसीज ग्रांट। देखिए कौन-कौन सी डिसीज सीरियस डिसीज ग्रांट की कैटेगरी में आती हैं वो भी मैं आपको जस्ट नेक्स्ट स्लाइड में बताने वाला हूं। जो देखिए पहले सवा लाख रुपए हुआ करता था, उसको बढ़ाकर डेढ़ लाख रुपए कर दिया गया है। आप यहां पर देख सकते हैं, ये भी जो है मैक्सिमम है पर ईयर, अभी डेढ़ लाख रुपए नॉन पेंशनर्स एक्स सर्विसमैन के लिए है। अब देखिए ये जो रिवाइज रेट हैं ये 11 अगस्त 2023 से जो है लागू हो चुके हैं, यानी 11 अगस्त 2023 से अब जो ये अमाउंट है ये बढ़ा हुआ अमाउंट आपको मिलेगा। देखिए सबसे पहले लिस्ट ऑफ सीरियस डिसीजेज क्या-क्या हैं, ये लिस्ट है जो केंद्रीय सैनिक बोर्ड की साइट पे मिल जाएँगी आपको। Angiography and angioplasty, C A B G, dialysis, open heart surgery, valve replacement, pacemaker implant, cerebral stroke, prostate surgery, joint replacement, renal failure and cancer. ये वो डिसीज हैं जो सीरियस सीरियस डिसीज़ की कैटेगरी में आती हैं और उनके लिए अब आपको साल में डेढ़ लाख रुपए तक की जो राशि है वो मिल सकती है। उसके बाद में देखिए फाइनेंशियल असिस्टेंस, जैसे मैंने बताया डेढ़ लाख रुपए से बढ़ाकर अभी जो है एक लाख पचास हज़ार रुपये कर दी गई है। यहाँ पर देखिए फॉर नॉन पेंशनर्स ऑफिसर्स की अगर बात करें या उनकी विडोज़ की बात करें तो 75 परसेंट ऑफ टोटल एक्सपेंडिचर, देखिए जो भी टोटल एक्सपेंडिचर होगा उसका 75 परसेंट या मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए। और अगर वही बात करें जी सी ओ आर्स के लिए तो देखिए जो भी खर्चा होगा उसका 90 परसेंट और मैक्सिमम यहाँ पर डेढ़ लाख रुपए आप देख सकते हैं। Applicant must be a non pensioner ex serviceman और his widow, उसको पेंशन मिलनी चाहिए और should not be member of E C H S और अवेलिंग A F M S facilities, यानी उसके पास E C H S card भी नहीं होना चाहिए। अब देखिए फाइनेंशियल असिस्टेंस जो वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए है, विडोज ऑफ एक्स सर्विसमैन के लिए, वो बीस हज़ार से बढ़ाकर अब पचास हज़ार रुपये कर दिया गया है। कंडीशंस क्या है? Applicant must be widow of an ex serviceman of rank of havildar. ये जो विडो हैं एक्स सर्विसमैन की, उनकी रैंक जो है हवलदार रैंक तक के लिए ये दिया जाता है। Service book should have relevant entries with regard to the spouse of ex serviceman, उनकी एंट्री, उनका नाम सर्विस बुक में होना चाहिए। Should have successfully completed said training, उन्होंने अपनी ट्रेनिंग जो है कंप्लीट की हो। And should be recommended by the respected जिला सैनिक बोर्ड एंड राज्य सैनिक बोर्ड, उनके द्वारा रिकमेंड किया जाना चाहिए वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए। जो पहले बीस हज़ार रुपये मिलते थे, अब उस अमाउंट को बढ़ाकर पचास हज़ार रुपये कर दिया गया है। तो देखिए ये वो सारी जानकारी थी जो देखिए आपको यहाँ पर पूरे विस्तार से दी गई है कि किस किस को मिलेगा, कौन सी डिसीज़ ऐसी हैं जो सीरियस डिसीज़ की कैटेगरी में आती हैं और कितना अब अमाउंट जो है बढ़कर हो गया है। आपको उससे अधिक जानकारी चाहिए तो आप केंद्रीय सैनिक बोर्ड की साइट पर विजिट कर सकते हैं। सभी के बारे में विद एप्लीकेशन के साथ यहाँ पर आपको जानकारी मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को शेयर करें, ये जानकारी मैक्सिमम लोगों तक पहुँचाएँ ताकि जिसको भी इसका लाभ मिलना है उसके पास तक भी ये जानकारी पहुँच सके। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।